मेरे प्यारे दोस्त, आप लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज मैं आप लोगों के लिए मूंग होता है ना, इधर एक तो हरा मूंग होता है जो हमारे इधर मिलता है, ये ब्राउन कलर का मूंग है, जैसे हमारे साबुत मसूर होती है ना लाल वाली, इस तरह से ये मूंग है। ये पहाड़ों में मिलता है। तो कोई आदमी गया था वहाँ से तो फिर ले आया, हमें दिया। हमने कहा चलो आज इसका पूरा बहुत था, थोड़ा ही बच गया, पर हमने कहा चलो आज इसके पुलाव जैसे बनाते हैं। ठीक है, Nani Dadi Ki Rasoi में आप लोगों का स्वागत है। प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। ठीक है, चलिए देखिए हम इसको ना, इसको कुकर में हमने डाल दिया, नमक भी डाल दिया थोड़ा, और थोड़ा पानी डाल देंगे, इसको उबलने के लिए रख लेंगे। इसमें एक बात यह है ना, जैसे हरा मूंग जो है इधर प्लेन का हमारा, उसको भिगो करके रख दो, दो तीन सीटी लगाओ तो गल जाता है एकदम। ये गलता नहीं है, चाहे जितना मर्जी इसको सीटी लगाते रहेंगे ना, ये गलेगा नहीं, इसे साबुत ही साबुत रहता है ये, ये मूंग। ये देखिए पक गया है पर गला नहीं है, ये गलेगा नहीं है, ऐसे ही रह जाएगा। तो जैसे राजमा होता है, एक राजमा होता है छोटा छोटा, जो चाहे जितना मर्जी सीटी लगा लो वो गलेगा ही नहीं। भिगो के भी रखो, सीटी भी लगाओ, गलता नहीं है। एक सफ़ेद बड़ा राजमा होता है, उसको ज़रा से सीटी लगाओ गल जाता है, दो चार सीटी में ही। तो इस तरह से ये मूंग है, गलता नहीं है ये। हमने कहा चलो दाल तो इसका हमने बहुत खा लिया, आज इसके पुलाव जैसे खाते हैं, आप लोगों को दिखाते हैं, ये ऐसा भी मूंग होता है। ठीक है, तो ये देखिए हमने भिगोया था इसको रात भर, भिगो करके उबलने को रख दिया था, उबल गया, चार सीटी आ गया था, बंद कर दिया था, फिर भी साबुत ही है वो। अभी हमने कढ़ाई रख दिया, कढ़ाई में रखने के बाद ना इसमें मैंने घी डाल दिया, एक चम्मच, ज़्यादा नहीं, एक चम्मच घी डाला हमने। अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो ज़्यादा डाल सकते हैं, पर मैंने एक ही चम्मच डाला है। ये जीरा डाल दिया आधा चम्मच, और अब इसमें जीरा डाल दिया। अब ये अदरक, मिर्च, प्याज, टमाटर, धनिया पत्ता सब काट के रखा है, इसमें ये पहले मिर्च डाल दूँगी, फिर अदरक भी डाल दिया हमने, ज़्यादा ज़्यादा नहीं भुनना है इसको। फिर प्याज भी डाल दिया, हल्का हल्का ही भुनना है, ज़्यादा भुनने से ना फिर इसका टेस्ट कुछ अलग से ही आ जाएगा, तो इसलिए हल्का हल्का भुनेंगे ना तो ये प्याज वगैरह अदरक वगैरह का टेस्ट रहेगा। ये मटर है थोड़ा सा, एक कटोरी था हमने, बड़ा कटोरा में रखा है, तो उसको हमने डाल दिया इसमें मटर। अब ये थोड़ा भून लेंगे।
नमक डाल दिया, ये मटर के ना पकने भर का नमक डाला है ताकि ये मटर गल जाएगा ना थोड़ा, ताज़ा मटर है आजकल का। ये कढ़ी पत्ता है, इसको तोड़ करके चार छः कढ़ी पत्ता, बहुत है ये, बड़ा ये, पर कढ़ी पत्ता चार छः पत्ता तोड़ लिया, इसको हाथ से ही तोड़ करके ना इसमें मैं डाल दूँगी। ये देखिए, ज़्यादा चौड़ा चौड़ा पत्ता था तो इतना अच्छा नहीं लगता, इसलिए हमने तोड़ करके इसको डाल दिया। अब ये भुनेगा, थोड़ा थोड़ा भुनेंगे, आँच हमने इसे धीमा कर दिया है, ज़्यादा तेज़ आँच नहीं है। अब इसमें थोड़ा मसाला डाल देते हैं, हल्दी डाल दिया, थोड़ी सी लाल मिर्च डाली, <laughs> ये लाल मिर्च डाल दिया, हल्दी डाल दिया, वो गरम मसाला डालने के टाइम लाइट चली गई थी <laughs> इसलिए डालनी। अब ये जो हमने दाल उबाल कर रखा था ना, देखिए साबुत ही है, चार पांच सीटी लगाया हुआ है, पर पक गया है, गला नहीं है। इसको हमने इसमें डाल करके भून दिया, ठीक है। ये देखिए अब ये थोड़ा थोड़ा भुन जाएगा, ज़्यादा नहीं भुनना इसको, थोड़ा ही भुनना है। लाइट चली जाती है तो वीडियो तो चलता रहता है, पर किचन में ना अंधेरा हो जाता है, क्या हम कर रहे हैं, क्या नहीं डाल रहे हैं, क्या वो पता ही नहीं चलता है ना, ऐसे होता है। अभी हमने चावल ना उबाल करके ठंडा करके रखा है, पहले पका दिया है, अब इसको ठंडा करके ना इसमें रखा, अब इसको इसमें मैं डाल दूँगी, अब मिक्स कर दूँगी। तो ये आपके मूंग फ्राइड राइस हो गया ये, हम्म, मूंग दाल है ना, तो इसके ये फ्राइड राइस हो गया मूंग से। हाँ, इसमें थोड़ा पानी डाल देंगे तो गीला सा पुलाव हो जाएगा, पर मैं वो बनाऊंगी नहीं, मैं ऐसे फ्राई नहीं बनाऊंगी, मुझे ना ऐसे ही अच्छा लगता है ये, क्योंकि मुंह में थोड़ा वो आता है दाल, तो अच्छा लगता है। ये हमने फिर नमक डाल दिया, वो तो नमक हमने मटर के हिसाब से डाला था, अब ये नमक जो हमने चावल डाला ना उसके हिसाब से डाल दिया। और नमक मिर्च तो आप टेस्ट के हिसाब से डालिए, जितना आप खाते हो। चाहे तो आप मिर्चा इसमें ज़्यादा डाल दें और मसाला डाल दें, पर ज़्यादा मसाला मत डाला करिए, क्योंकि ज़्यादा मसाला से ना सारा खाना का टेस्ट ख़त्म हो जाता है, खाली मसाला मसाला ही टेस्ट आता है। इसलिए हल्का मसाला हो ना तो उसका टेस्ट आता है। अब मैं घर के स्वाद के ना खाना बनाती हूँ। ये देखिए धनिया पत्ता थोड़ा ना इसमें डाल दिया हमने।
मैं ना घर के स्वाद जैसे रोज़ आदमी खा सके, इस स्वाद के खाना बनाते हो, नुकसान भी ना करे और खा ले, टेस्ट भी आए, तो इस तरह से मैं बनाती हूँ। ये देखिए, आप भी बनाइए और खाइए, आप प्लीज़ कमेंट करिए और रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी करें। अगर रेसिपी अच्छी लगती है तो शेयर भी करें। ये देखिए बन गया हमारा। अब मैं थाली में इसको निकालूंगी खाने के लिए। ये लो जी, हमारा देखा पुलाव मूंग फ्राइड राइस तैयार हो गया। हाँ, आप लोगों के भी अगर ऐसे मिले ना मूंग तो आप लोग खाइए, नहीं तो हरे मूंग के भी खा सकते हैं इसे। हरे मूंग का ना इसी तरह से बॉयल करके, ज़्यादा गलाइए मत, और उसको ऐसे डाल करके फ्राई करिए, फिर वो भी अच्छा लगता है। ये देखो आप, बन गया ना। हम तो चले खाने, क्या आप लोग भी जा रहे हैं क्या किचन में बनाने? पहले दाल तो भिगो लेना आप, नहीं तो पकेगा ही नहीं। दाल भिगो करके पकाएंगे ना तब पकेगा, नहीं तो पकेगा नहीं, भिगने के बाद भी नहीं पकता जल्दी। ठीक है, ये लीजिए जी, हमारा तो तैयार हो गया खाना। ये साथ में रायता भी है, बूंदी रायता। ठीक है, थोड़ा सा मिर्च डाल देती हूँ, थोड़ा ही डालती हूँ मिर्च, रंग आ जाएगा, थोड़ा अच्छा लगेगा देखने में, लाल रंग का। <laughs> थोड़ा सा जीरा पाउडर डाला है, थोड़ा मिर्च डाल दिया, बस तैयार रायता। बूंदी डाल दिया। आप लोग क्या क्या बनाते हैं, अपना रेसिपी हमें शेयर किया करिए प्लीज़। आप लोग कमेंट बताइए कि आप लोग क्या क्या बनाते हैं, क्या क्या खाते हैं, हमारी रेसिपी कैसी बन रही है, ये भी हमें बताइए। ठीक है, ठीक है, अच्छा चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में नए रेसिपी के साथ। नमस्कार।